नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मैंने आपसे बोला था कि आप लोग कहेंगे तो हम आपको अनुप्रमाणन फॉर्म भरने का किस तरीके से भरना है वो आपको बताएंगे, anupramanan form भरना बताएंगे। तो चलिए आज देखते हैं anupramanan form kaise bharna है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें दोस्तों, जिन कैंडिडेट के लिए कॉल आया है और कोर्ट की साइट पर लिस्ट आई है, उनको anupramanan form नहीं मिला है तो उनको हाथों हाथ मिलेगा। तो उनको बाद में जब आप ज्वाइन करेंगे या फिर दोबारा से आप ज्वाइन करने के बाद वहाँ जाएंगे तब आपको anupramanan form कंप्लीट करा के लेके जाना है। और जिन कैंडिडेट के लिए ऑर्डर मिले हैं, anupramanan form मिला है, वो लोग यहीं से कंप्लीट करा के फॉर्म को, anupramanan form को सारे डॉक्यूमेंट कंप्लीट करा के साथ में लेके जाएंगे। तो चलिए देखते हैं anupramanan form kaise bharna है। anupramanan form देखिए मूलतः तीन प्रतियों में भरकर जमा करें, तीन से ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, चार प्रतियों में, क्योंकि एक हो सकता है आपके पास भी रखी रहेगी, काम आएगी आगे चल के। चलिए तो anupramanan form देखते हैं। सबसे पहले तो इसमें चेतावनी ही लिखी है। देखिए चेतावनी में क्या लिखा है, anupramanan form में असत्य जानकारी देना या किसी तथ्यात्मक जानकारी को छुपाना अनर्हता माना जाएगा, मानी जाएगी और ऐसा करने से उम्मीदवार शासन अधीन नियोजन के लिए अनुपयुक्त ठहराया जाएगा या ठहराया जा सकेगा। दूसरे नंबर का ऑप्शन देखें, इसमें दिया है यदि इस फॉर्म को भरने और भेजने के बाद उम्मीदवार को नज़रबंद या गिरफ्तार किया जाता है अथवा उस पर मुकदमा चलाया जाता है या उसे बंदी बनाया जाता है अथवा उस पर जुर्माना किया जाता है या उसे दोष सिद्ध पाया जाता है अथवा उसे विसर्जित विवर्जित किया जाता है या दोष मुक्त किया जाता है तो ब्यौरे यथास्थिति राज्य सेवा लोक सेवा आयोग या उस प्राधिकारी, प्राधिकारी को जिसे anupramanan form भरने पहले भेजा गया हो तत्काल सूचित किया जाना चाहिए। इनका मतलब यह है कि anupramanan form भरने के बाद भी यदि आपके ऊपर कोई कोर्ट केस या क्राइम केस होता है तो वो भी जानकारी बाद में भरने, भरकर भेजना होगी। चलिए आगे देखते हैं। ये अन्यथा यह माना जाएगा कि तथ्यात्मक जानकारी छिपाई गई है। अतः यह स्वयं उम्मीदवार के हित में होगा कि वह उन मामलों में व्यवहारा, ब्यौरे प्रस्तुत करें जिनमें उसे गिरफ्तार किया गया था, उस पर अभियोजन चलाया गया था, यदि भले ही मामले अंतिम रूप से प्रतिवेदित कर गए हों, खात्मा वापस ले लिए गए हों या उनमें अंततः दोषमुक्ति हो गई हो, यह समझौता कर लिया गया हो। यदि इस तथ्य की anupramanan form में असत्य जानकारी दी गई है या यह कि कोई तथ्यात्मक जानकारी छपाई गई है, यदि किसी की सेवा के दौरान किसी भी समय ध्यान में आए तो उसे सेवा से समाप्त की जा सकेगी। अब ये तो फालतू की चीज़ें सारी लोग देते रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। चलिए आगे देखते हैं। कैंडिडेट का पूरा नाम स्पष्ट अक्षरों में, कुल नाम, तो पहले नाम लिखना है, फिर उस पहले सरनेम लिखना है, फिर इसके बाद नाम लिखना है। देखिए भरा हुआ फॉर्म है, आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे लिखा है कि यदि किसी कैंडिडेट का नाम में चेंज हुआ है या उसके सरनेम में चेंज हुआ है तो यहाँ लिखना है। जैसे जो गर्ल्स हैं, महिलाएँ हैं, उनके नाम या सरनेम चेंज हो जाते हैं शादी के बाद, तो वो यहाँ पे लिख सकते हैं। हालांकि जो आपने पहले फॉर्म में भरे हैं सारी चीज़ें वो ही भरे हैं आप। <clears throat> इसमें देखिए एड्रेस लिखना है, तो एड्रेस में आपको पूरा एड्रेस लिखना है, मकान नंबर लिखना है, सड़क, गली, लैंडमार्क जो भी है, स्ट्रीट है, वो सारी चीज़ें आपको दोनों में लिख के भर के देना है। आप अलग-अलग यदि रहते हैं वर्तमान पता और घर का पूर्व पता, तो वो दोनों चीज़ें अलग-अलग भर सकते हैं। यदि आपने एक ही पता दिया है तो एक ही आप भर सकते हैं। यदि मूलतः पाकिस्तान में निवास हो तो आप जानकारी भर सकते हैं, नहीं तो आप सीधा लिख सकते हैं लागू नहीं। निवास की अवधि में यदि आप तीन चार जगह अलग-अलग रहे हैं और अलग-अलग आपके पास निवास प्रमाण पत्र हैं, पाँच वर्षों के बीच में या एक वर्ष से अधिक रहे हैं आप, तो वहाँ पे आपको इनका ब्यौरा देना है, नहीं तो सीधा-सीधा लिखना है लागू नहीं। और यदि आप रहे हैं और आपके पास अलग-अलग निवास हैं तो आप यहाँ पर भर सकते हैं। चलिए यहाँ पे जानकारी भरना है। देखिए यहाँ पे लिखा है पिता का पूरा नाम, उपनाम आदि, तो यहाँ पे नाम लिखना है, उनका सरनेम लिखना है, एड्रेस लिखना है। और यदि यहाँ लिखा है नीचे यदि स्वर्गवास हो गया हो तो पिछला पता दीजिए, मतलब दूसरी जगह रहने लगे हों, यदि ऐसा कोई है कैंडिडेट तो वो आप पिछला एड्रेस दे सकते हैं जहाँ पे आप रहते हों, या फिर स्थायी पता जहाँ भी आप रहते हैं वो दे सकते हैं। चलिए व्यवसाय में देखें, जो भी आपके पेरेंट्स पिताजी जो भी काम करते हैं वो आप इसमें दे दीजिए। यदि कोई गवर्नमेंट जॉब में है तो लागू वो जानकारी भरें, किस पोस्ट पे हैं, किस पद पर हैं, कहाँ पे हैं, कार्यालय का पता दे दीजिए जहाँ पे उनकी ज्वाइनिंग है या जहाँ पे वो जॉब करते हैं। और यदि आपके पेरेंट्स गवर्नमेंट जॉब में नहीं हैं, जो भी वर्क करते हैं, तो नीचे लिख दीजिए लागू नहीं। चलिए नीचे देखते हैं, निम्नलिखित राष्ट्रीयता बताना है माता पिता की, पति पत्नी उम्मीदवार की, और यदि शादी हो गई है तो आप पति या पत्नी की भारतीयता तो लिखेंगे ही। और नीचे जन्म का स्थान लिखना है, कहाँ उनका जन्म हुआ था, पति का या पत्नी का। जन्म की तारीख लिखना है, वर्तमान आयु लिखना है, ये कैंडिडेट को ध्यान रखना, अपनी स्वयं की जानकारी लिखना है यहाँ पर, नहीं तो ऊपर वाले कैंडिडेट की जानकारी भर दें आप। तो डेट ऑफ बर्थ लिखना है, आयु लिखना है, और जब आपने टेंथ पास किया था उस समय आपकी आयु कितनी थी, उस हिसाब से आप भर सकते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे जन्म स्थान, जिला, राज्य जिसमें वह स्थित हो, यहाँ पे वह जिला तथा राज्य जहाँ के आपके पास निवासी हैं, मतलब जहाँ का आपके पास निवास प्रमाण पत्र है वो ही आप यहाँ पर भरें, वही जिला भरें, वही प्रदेश भरें, आपका धर्म लिखें, जो भी आप लिखते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी हैं वो आपको भरना है। और आगे देखिए इसमें खा ऑप्शन में लिखा है, क्या आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आदिम जाति के सदस्य हैं? यदि हाँ, हाँ में उत्तर दीजिए। यदि आपका उत्तर हाँ में है तो उस जाति विशेष का नाम लिखिए। मान लीजिए आप S C S T C हैं तो आप उस जाति का नाम लिखें और हाँ लिखें आगे, जहाँ पे यहाँ लिखा है लागू नहीं। चलिए शैक्षणिक अर्हताएँ देखिए, आपको वर्ष सहित उन स्थानों के नाम दीजिए जहाँ अपने शाला और महाविद्यालय में पंद्रह वर्ष की आयु से अध्ययन किया हो। तो शाला महाविद्यालय का नाम तथा पूरा नाम, तो पूरा नाम लिखना है यहाँ पे। जैसे ये देखिए, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जरुआखेड़ा सागर, प्रवेश की तिथि आपकी 2005, क्योंकि इन्होंने टेंथ पास किया था 2006 में, तो 5 मई इनकी प्रवेश की तिथि हो गई। 6 मई ये महाविद्यालय छोड़ने की तारीख हो गई, मतलब जैसे आपने दसवीं 2006 में किया है तो आप 2005 में एडमिशन लिया होगा आपने, तो वो लिख सकते हैं। इसके बाद परीक्षा का नाम या परीक्षा उत्तीर्ण, तो आप यहाँ टेंथ लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए इसी तरीके से आपको बारहवीं की जानकारी भरना है कि यदि आपने 2008 में आपने बारहवीं पास आउट हुए थे तो 2007 में आपने एडमिशन लिया होगा, प्रवेश तिथि और पास होने की तिथि और ट्वेल्थ। इसी तरीके से आपको कंप्यूटर की जानकारी देना है कि आपने कंप्यूटर कहाँ से किया है और आपने सीपीसीटी कहाँ से किया है या सीपीसीटी किया है या एमपी बोर्ड से हिंदी मुद्रा लेखन का डिप्लोमा किया है, तो आप वो भर सकते हैं। यदि आप किसी नियोजित रहे हों तो तत्संबंधी ब्यौरे दें, या फिर जो कैंडिडेट गवर्नमेंट जॉब में नहीं है तो वो लागू नहीं लिख सकते हैं, और जो कैंडिडेट गवर्नमेंट जॉब में है तो वो यहाँ पे भर सकते हैं धारित पद का नाम, अवधि कब से कब तक, और जैसे गवर्नमेंट जॉब वाले हैं तो वो सीधा लिखेंगे आपका ज्वाइनिंग डेट और ज्वाइनिंग डेट से जब आप रिजाइन दोगे या रिजाइन दे चुके हैं तो उस डेट तक कार्यालय, फर्म अथवा संस्था का पूरा नाम, जिस डिपार्टमेंट में आप जॉब कर रहे थे उस डिपार्टमेंट का आपको यहाँ पे नाम लिखना है, वहाँ का पता लिखना है। पिछली सेवा छोड़ने के कारण तो जो भी आपको सूटेबल हो, पेमेंट इंक्रीज या फैसिलिटेबल, ये जॉब जो भी फैसिलिटेबल है या आपके स्थान से पास में है ये और वो दूर था जो पिछली बार की आपने नौकरी छोड़ी है, या थोड़ा सा जो भी आप विवरण देना चाहें वो दे सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, क्या आप कभी गिरफ्तार किए गए हैं, क्या आप पर कभी अभियोजन चलाया गया है, क्या आप कभी निरुद्ध किए गए हैं या आपके मुख आपसे मुचकला लिया गया है, आप पर जुर्माना किया गया है। इसी तरीके से जो भी आपकी जानकारी है वो भरना है। यदि नहीं है कुछ तो यहाँ पे सीधा लिखना है लागू नहीं। इसी तरीके से यह है, क्या इस अनुप्रमाण फॉर्म को भरते समय किसी भी न्यायालय, विश्वविद्यालय, किसी शैक्षणिक प्राधिकरण संस्था में आपके विरुद्ध कोई मामला लंबित है? यदि है तो उसका जानकारी दें, नहीं तो सीधा लिख दें आप लागू नहीं। यहाँ पे यदि आरोप हैं तो आपको आरोप देना है। एक नंबर पे है आरोप, अपराध या आरोप, या आपने अपराध किया है या आप पे आरोप लगा है, पुलिस थाने में पंजीयत हैं या नहीं है। यदि न्यायालय में चालान प्रस्तुत किया गया हो तो न्यायालय का नाम लिखें, मामले का क्रमांक लिखें, निपटारा की तारीख, किस तारीख को निपटारा किया गया, दिया गया है, दंड है, आपको दंड दिया गया है या आप दोषमुक्त हैं। इस तरीके से दोषमुक्त संदेह के लाभ पर आधारित मामला वापस ले लिया गया। मतलब जो भी जानकारी है, स्पष्ट जानकारी आपको इसमें भरना है। अभ्यर्थी इस अनुप्रमाण फॉर्म के ऊपर दी गई चेतावनी नोट करें और यहाँ पे आपको उम्मीदवार के हस्ताक्षर और नीचे तारीख और स्थान लिखना है। चलिए तेरह नंबर का देखें, आपके मोहल्ले के ऐसे दो उत्तरदायी व्यक्तियों का व्यक्तियों या दो निर्देशियों रेफरियों के नाम जो आपको बहुत अच्छे से जानती हो तो उनके नाम लिखना है, उनका मोबाइल नंबर लिखना है, क्योंकि जब भी आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है तो अधिकतर पुलिस इन कैंडिडेट से ही पूछती है कि आप इनको जानते हैं, क्योंकि आपका इन्होंने नाम लिखा हुआ है। तो आप ऐसे कैंडिडेट का नाम दें, ऐसे पड़ोसियों का नाम दें जो जो आपको बेहतर तरीके से जानते हों। चलिए ये घोषणा पत्र दिया है कि मैं सारी जानकारी सही है, उपयुक्त है, जो भी जानकारी है अगर गलत होती है तो यहाँ पे उम्मीदवार के हस्ताक्षर और नीचे तारीख और यहाँ पे आपको स्थान लिखना है।
चलिए पाँच नंबर का पेज पर देखें, पहचान प्रमाण पत्र। प्रमाण पत्र पर निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसी एक के हस्ताक्षर होना चाहिए। केंद्रीय राज्य शासन का राजपत्रित अधिकारी, संसद या राज्य विधानमंडल का सदस्य, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट अधिकारी या तहसीलदार, नायब तहसीलदार, उप तहसीलदार जो मजिस्ट्रेट की शक्तियों का प्रयोग करने के लिए प्राधिकृत हो। शासकीय तथा शासन द्वारा मान्यता प्राप्त सभी शैक्षणिक संस्थाओं के प्रधानाचार्य। मतलब इसमें प्राइमरी के हेडमास्टर नहीं चलेंगे, मिडिल के हेडमास्टर नहीं चलेंगे। इसमें जो टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ के जो प्रिंसिपल होते हैं, high school, high secondary school के प्रिंसिपल, उनके ही चलेंगे। तो बेहतर यही है कि आप इनसे करा सकते हैं या खंड विकास अधिकारी से करा सकते हैं आप इसको वेरीफाई, या पोस्ट मास्टर से, या पंचायत निरीक्षक सीईओ है, इनसे भी आप करा सकते हैं। तो ये इस तरीके से आपको भरना है। यहाँ पे जहाँ ये सील लगी है, साइन है, यहाँ पे वो आपको सील लगा देंगे जो भी आप, जिससे भी आप कराएंगे। यहाँ पे जानकारी भरना है, नीचे का आपको छोड़ना है क्योंकि ये कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, इसको आपको नहीं भरना है। इसको आप एक बार फिर से देख लीजिए। ये जो भी गजिस्टेड ऑफिसर होते हैं वो हैं, सिंपल सा है, आप प्रिंसिपल से करा सकते हैं, वो आसानी से हो जाएगा आपका। चलिए ये शपथ पत्र देखिए। शपथ पत्र को दोस्तों ध्यान रखना बिल्कुल बहुत अच्छे से आपको सौ रुपये के स्टाम्प पर ये शपथ पत्र टाइप करना है या फिर इसको प्रिंट कराना है इसी का, फिर उसको सौ रुपये के स्टाम्प पे आपको भर के ये कंप्लीट कराना है। तो शपथ पत्र का देखें किस तरीके से है ये। यह कि मैं नाम लिखना है यहाँ पे, पापा का नाम लिखना है, आयु लिखना है, एड्रेस लिखना है आपको पूरा। शपथपूर्वक सत्य कथन निर्माण से निवेदित करता करती हूँ, मेरे विरुद्ध किसी भी आरक्षी केंद्र में अनुसंधान व किसी भी न्यायालय में आपराधिक प्रकरण पंजीबद्ध नहीं हुआ है और ना ही विचाराधीन है, अथवा मेरे विरुद्ध अपराध क्रमांक इतना इतना जो भी है वो नहीं है। अगर आपके पास कोई भी क्राइम रिकॉर्ड है तो आप भरना है, नहीं तो यहाँ पे सीधा लिखना है लागू नहीं। अब दूसरा ऑप्शन एक और देखिए, इसमें एक ऑप्शन है आपका, मैंने आवेदन पत्र में जो जानकारी दी है तथा उस तथा जो दस्तावेज प्रस्तुत किए हैं वह पूर्णतः सही है, मैंने कोई असत्य जानकारी नहीं दी है, कोई जानकारी छुपाई नहीं है, कोई गलत दस्तावेज प्रस्तुत नहीं किया है। यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी व दस्तावेज गलत पाए जाते हैं तब मेरे विरुद्ध विधिवत कार्रवाई की जा सकती है। मेरी शादी, आपकी जो भी पत्नी है या पति है उनका नाम लिखना है, कौन सी डेट में आपकी शादी हुई थी वो डेट लिखना है, मेरी पति या पत्नी का जन्म तारीख लिखना है आपके हस्बैंड या वाइफ का, और यदि आप अथवा मैं अविवाहित हूँ तो इस पर टिक कर दीजिए, बाकी छोड़ दीजिए इसको। यदि मैरिड हैं तो आप भर सकते हैं, नहीं तो अविवाहित हैं तो आपको अविवाहित का भी एक एफिडेविट बनवाना है या इसी पे टाइप करा के एफिडेविट बनवाना है। जिनकी शादी हो गई है उनको भी एफिडेविट बनवाना है और मैरिज सर्टिफिकेट हो तो वो भी लगाना है। साथ में आपके कितने बालक बालिकाएं हैं, बच्चे कितने हैं, उनका भी एफिडेविट बनवाना है। उनका जो भी जन्म से संबंधित जन्म प्रमाण पत्र हो, आधार कार्ड हो, वो आप लगा सकते हैं। ठीक है, ये लिखा है मेरे एक या दो, दो से ज़्यादा तो मान्य है ही नहीं, तो एक या दो जीवित संतान हैं जिसकी क्रमशः नाम व दिनांक निम्नानुसार। यदि आपके दो बच्चे हैं तो आप दो बच्चों की जानकारी दे सकते हैं। यदि आपके पास एक बच्चा है तो आप एक बच्चे की जानकारी दे सकते हैं। यहाँ पे उसका नाम लिखना है, उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखना है, जन्म से संबंधित दस्तावेज, जन्म प्रमाण पत्र या आधार कार्ड जो भी है आपके पास वो आप लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको साइन करना है। दूसरा देखिए आप यहाँ प्रमाणीकरण प्रमाणित किया जाता है कि मेरे द्वारा एक लगायत चार घोषणा में जो तथ्य लिखाए गए हैं वो मेरी जानकारी व ज्ञान में पूर्णतः सत्य व सही लिखी गई। यदि कोई इस तथ्य पाया जाता है तो संबंधित जवाब जवाबदारी मेरी स्वयं की होगी। यहाँ पे भी आपको साइन करना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और जो भी कमेंट्स हो, डाउट हो तो आपको पता है मैं बेहतर तरीके से बता सकता हूँ। आप मुझे कॉल कर सकते हैं या फिर कमेंट में आप पूछ सकते हैं, तो मैं आपको जानकारी अवश्य दूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching. ये अनुप्रमाणन फॉर्म अधिकतर 95, 97, 98% सारे डिपार्टमेंट के लिए एक सा ही होता है। कोई भी डिपार्टमेंट हो, कोई भी ज्वाइनिंग हो, पुलिस हो, कोर्ट हो, ए जी थ्री का हो, किसी के लिए भी ये प्रमाण पत्र अनुप्रमाणन फॉर्म एक सा ही होता है। तो ये सभी के लिए एक सा ही रहता है। तो इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, शेयर ज़रूर करें क्योंकि ये सभी के काम आ सकता है अभी और आगे चल के। और कोई कमेंट्स हो तो आप कमेंट्स ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.